Good morning students, welcome to Sandipani Educational Academy. आज हम कक्षा सात हिंदी विषय में लेसन नंबर फोर कथनी और करनी में आगे बढ़ेंगे। तो देखते हैं कि एक सज्जन ने अपने पोते को यह सिखाया था कि हमें कभी किसी काम को गलत ढंग से नहीं करना चाहिए, सदा अपनी बारी की प्रतीक्षा करना चाहिए। प्रतीक्षा यानी कि वेट करना, राह देखना। एक दिन की बात है, वे जल बिजली के बिल जमाने कराने गए, साथ में उनका आठ वर्षीय पोता भी था। जल बिजली यानी कि વીજળી અને પાણીનું बिल। आप चित्र में देख सकते हो कि कैसे सब लोग कतार में खड़े हैं। बिल जमा कराने वालों की लंबी कतार देखकर वे कोई उपाय सोचने लगे। कतार यानी कि लंबी लाइन। उन्होंने खड़े हुए लोगों को ध्यान से देखा। आगे ही एक परिचित व्यक्ति खड़ा दिखाई दिया। પરિચિત એટલે કે ઓળખાણવાળો વ્યક્તિ, संबंधी। वे तुरंत उसके पास गए और बोले, बेटा ये बिल तुम घर पर ही भूल आए, लो इसको भी जमा करा दो। वह व्यक्ति कुछ बोले उससे पहले ही बिल व राशि उसके हाथ में थमा दी और एक तरफ जाकर खड़े हो गए। पोता बार बार कहने लगा, दादाजी लाइन में लगिए ना। उसकी बात सुनकर लोग हंसने लगे। कई लोग ऐसे होते हैं जो आदर्श की बातें तो करते हैं पर उन्हें अपनाते नहीं। એટલે કે વિદ્યાર્થી મિત્રો, આ પેરેગ્રાફમાં એવું કહેવા માંગે છે કે કોઈક આદર્શ વ્યક્તિ એ આદર્શની વાતો તો કરે છે, સજ્જન વ્યક્તિ, પણ એ આદર્શ અપનાવતા નથી. इस प्रकार का आचरण अच्छा नहीं होता। ऐसा आचरण करने वाले को कभी सम्मान नहीं मिलता, वे हंसी के पात्र बनते हैं। इसलिए हमें कथनी और करनी में सदैव समानता रखनी चाहिए। એટલે કે આ પાઠમાં કહેવામાં આવ્યું છે કે હંમેશા આપણે કથની અને કરનીમાં સરખાપણું રાખવું જોઈએ. જે વસ્તુ અથવા તો જે વાત આપણે કરીએ છીએ એનું પાલન કરવાની ફરજિયાત આપણી જવાબદારી બને છે. હો કથની કરની એક સમાન, જગ મેં મિલતા તબ સમ્માન. કે જ્યારે પણ કથની અને કરણી એક સરખી હશે તો જ આપણે આ દુનિયામાં સન્માન મળશે, નહીતર હસીને પાત્ર બનવું પડે.